दोस्तों welcome to my channel. आज के इस सेशन में मैं आपको लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के तहत file permission, types of user, types of permission, different modes of file permission, how to check file permission, how to add और remove file permission, how to add single और multiple file permission, how to set और change file permission in Linux operating system के बारे में डिटेल में बताऊंगी। दोस्तों, लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में प्रत्येक फाइल और डायरेक्टरी के परमिशन को ग्रुप में कैटेगराइज किया गया,
जिससे कि यूज़र अपनी फ़ाइल को अन्य यूज़र से पढ़ने, लिखने और एग्जीक्यूट करने से रोक सकता है।
है। पहला है यू, जो कि ओनर को रिप्रेजेंट करता है और single person who created the file, अर्थात कि जिसने कि फाइल को क्रिएट किया है। दूसरा है जी, जो कि the user who are the member of the group, यानी कि फाइल जो कि आपने शेयर किया है वह ग्रुप का मेंबर होना चाहिए। तीसरा है लास्ट ओ, जो कि अदर को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि एवरीवन एल्स, जिसका मतलब है कि वह न ओनर हो न ही ग्रुप का मेंबर हो, फिर भी वह फाइल को एक्सेस कर सकता है परमिशन के अनुसार। तो दोस्तों, Types of permission जो होती है यह मुख्यतः थ्री टाइप्स की होती है, जिसमें कि पहला है रीड, जो कि आर के द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है, जिसके द्वारा कि यूज़र को फाइल का व्यू देखने की सुविधा मिलती है। दूसरा है डब्ल्यू, जो कि राइट का परमिशन प्रोवाइड कराता है और यूज़र फाइल के अंदर चेंजेस कर सकता है। लास्ट है एक्स, जो कि एग्जीक्यूट परमिशन देता है, जिससे कि यूज़र फाइल को एग्जीक्यूट कराकर रन करा सकता है।
अब दोस्तों, फाइल की परमिशन को ऐड, रिमूव और परमिशन को असाइन या डेजिग्नेट करने के लिए हम डिफरेंट डिफरेंट साइन यूज़ करते हैं। पहला है प्लस साइन। प्लस साइन के माध्यम से हम परमिशन को ऐड कर सकते हैं। दूसरा है माइनस साइन। माइनस साइन के माध्यम से परमिशन को हम रिमूव कर सकते हैं। और लास्ट है इक्वल साइन। इक्वल साइन के माध्यम से हम यूज़र के परमिशन को असाइन करा सकते हैं। यदि आप फाइल और डायरेक्टरी के परमिशन को चेक करना चाहते हैं तो इसके लिए L S dash L switch का उपयोग करेंगे, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो दोस्तों, थ्री Types of User के बारे में जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, आर डब्ल्यू एक्स यह पहला जो ब्लॉक है यह ओनर को रिप्रेजेंट करता है। नेक्स्ट आर डब्ल्यू एक्स जो ब्लॉक है वह ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है और लास्ट का जो आर डब्ल्यू एक्स है यह अदर यूज़र को रिप्रेजेंट करता है। और डायरेक्टरी की एक्सेस परमिशन को चेंज करना चाहते हैं तो इसका है सिंबॉलिक मोड, जो कि बिगनर यूज़र के लिए बहुत ही आसान माध्यम है। दूसरा तरीका होता है एब्सोल्यूट और न्यूमेरिक मोड, जिसमें कि फ़ाइल और डायरेक्टरी की परमिशन को सेट करने के लिए हम न्यूमेरिक वैल्यू का इस्तेमाल करते हैं। परमिशन को ऐड कराने के लिए सिंटैक्स जैसे कि मैंने उपयोग में लिया है C H mode G plus W Mary dot T X T. तो जैसे ही मैं अपने आ, मैं file Mary dot T X T के ग्रुप यूज़र को राइट PERMISSION ऐड कराना चाहती हूँ तो इसके लिए मैंने प्लस साइन का इस्तेमाल किया है, राइट PERMISSION है इसलिए डब्लू का यूज़ किया है और ग्रुप मेरा यूज़र है। तो इस तरीके से मैं अपने यूज़र को राइट की PERMISSION ऐड करा सकती हूँ। तो जैसे ही देखिए देखिए कि यहाँ पर पूर्व में जो ओनर है उसको रीड और राइट की PERMISSION है, ग्रुप और अदर को सिर्फ रीड की PERMISSION है। लेकिन जैसे ही यह कमांड मेरा एग्जीक्यूट होता है, मैरी डॉट टी एक्स टी के ग्रुप को राइट की PERMISSION ऐड हो गई। अब दोस्तों यदि आप फाइल में मल्टीपल PERMISSION देना चाहते हैं तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे C H mode A plus W X lucky dot T X T मेरी फाइल का नाम है। अब यहाँ पर मैंने सभी user A for all, all user को मैंने राइट और एग्जीक्यूट की PERMISSION ऐड करी है। तो जैसे पूर्व में आप देख रहे हैं कि lucky dot T X T file के सभी जो यूज़र हैं उनको राइट और एग्जीक्यूट की PERMISSION नहीं है, लेकिन जैसे ही यह मेरा कमांड एग्जीक्यूट होगा और एग्जीक्यूट होते ही L S dash L command के माध्यम से हम देख रहे हैं कि यहाँ पर सभी को रीड की PERMISSION ऑलरेडी थी, पर राइट और एग्जीक्यूट की PERMISSION अब यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है। तो इस तरीके से हम फाइल के अंदर मल्टीपल PERMISSION को ऐड कर सकते हैं। अब यदि आप फाइल की PERMISSION को रिमूव करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे C H mode G minus W X Mary dot T X T जो कि मेरी फ़ाइल है। अब यहाँ पर Mary dot T x T की जो मेरी फ़ाइल आप देख, ग्रुप को राइट और एग्जीक्यूट की PERMISSION दी जा चुकी है, लेकिन अब यहाँ पर मुझे ग्रुप से राइट और एग्जीक्यूट की PERMISSION रिमूव करनी है तो इसके लिए टाइप किया है C H mode G minus W X Mary dot T X T. जैसे ही मेरा यह कमांड एग्जीक्यूट होगी, अब यहाँ से ग्रुप से राइट और एग्जीक्यूट की PERMISSION रिमूव हो गई है। जब हम सी एच मोड के साथ रेफरेंस का यूज़ करते हैं तो इस कमांड के माध्यम से आप जो भी निर्दिष्ट, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं Bob dot T x T जो मेरी रेफरेंस फाइल है के समान ही PERMISSION मेरी Mary dot T X T file को भी असाइन हो जाएगी। यहाँ पर आप देख रहे हैं इक्वल साइन का मैंने इस यूज़ किया है। तो जैसे ही मैं अपना ये कमांड एग्जीक्यूट करूँगी, कमांड एग्जीक्यूट होते ही एल एस कमांड के माध्यम से देखिए मैंने चेक किया तो यहाँ पर Bob dot T X T file में ओनर को, को रीड और राइट की PERMISSION है, एग्जीक्यूट की PERMISSION नहीं है, जबकि ग्रुप और अदर को रीड राइट एग्जीक्यूट की PERMISSION है। और ठीक वैसा ही same permission Mary dot T X T file को भी असाइन हो गया है। अब यहाँ पर आप डी देख रहे हैं, डी कैरेक्टर जो है यह डायरेक्टरी को रिप्रेजेंट करता है। यदि आप यहाँ किसी डायरेक्टरी के अंदर रीड राइट एग्जीक्यूट की परमिशन को असाइन कराना चाहते हैं तो हम इस तरीके से यहाँ पर लिखेंगे C H mod A equals to R W X Jerry, जो कि मेरी डायरेक्टरी का नाम है। तो यहाँ पर जैसे ही मेरा कमांड एग्जीक्यूट होगा, L S dash L command के द्वारा हम चेक करेंगे तो देखिए यहाँ पर जो मेरी डायरेक्टरी जेरी है उसके सभी यूज़र को रीड राइट एग्जीक्यूट की परमिशन असाइन हो गई है। दोस्तों अब हम बात करेंगे एब्सोल्यूट मोड की। यहाँ पर जो परमिशन होती है, परमिशन न्यूमेरिक फॉर्म में सेट किया जाता है, जिसमें कि हम जीरो से सेवन नंबर का यूज़ करते हैं। ज़ीरो रिप्रेजेंट करता है नो परमिशन, वन रिप्रेजेंट करता है एग्जीक्यूट को, टू राइट को रिप्रेजेंट करता है, थ्री जो है राइट और एग्जीक्यूट, फोर नंबर जो है वो रीड को रिप्रेजेंट करता है, फाइव रीड और एग्जीक्यूट को रिप्रेजेंट करता है, सिक्स रीड और राइट दोनों को रिप्रेजेंट करता है, सेवन रीड राइट एग्जीक्यूट को रिप्रेजेंट करता है। तो दोस्तों इसकी विशेषता यह है कि आप जब एब्सोल्यूट फॉर्म में परमिशन को सेट करते हैं तो ओनर, ग्रुप और अदर सभी को परमिशन एक साथ हम दे सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं कि सिक्स जो मैंने दिया है परमिशन, तो सिक्स परमिशन देते ही यूज़र को रीड राइट की परमिशन मिल जाती है और सेवन की परमिशन का मतलब होता है कि रीड राइट एग्जीक्यूट। तो यहाँ Bob dot T X T file में परमिशन को यदि आप ऐड करना चाहते हैं एब्सोल्यूट मोड के माध्यम से, तो यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं C H mod seven six four Bob dot T X T, जो कि मेरी फाइल है। अब यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको कहा कि सेवन रिप्रेजेंट करता है रीड राइट एग्जीक्यूट को, सिक्स रिप्रेजेंट करता है रीड और राइट को, और फोर का मतलब है कि सिर्फ रीड की परमिशन है अदर को। ओनर के लिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि रीड राइट एग्जीक्यूट की परमिशन है, ग्रुप को रीड और राइट की परमिशन है और अदर को सिर्फ रीड की परमिशन उपलब्ध की गई है। रीड और राइट की परमिशन है, ग्रुप और अदर को रीड राइट एग्जीक्यूट की परमिशन है। पर अब यहाँ पर जो मेरी फाइल है Mary dot T X T में एग्जीक्यूट की परमिशन नहीं है, रीड और राइट की परमिशन है, ग्रुप और अदर को रीड राइट एग्जीक्यूट की परमिशन है। पर अब यहाँ पर जो मेरी फाइल है Mary dot T X T में मैंने ग्रुप और अदर को राइट और एग्जीक्यूट की परमिशन चेंज करना चाहती हूँ। तो फाइल की परमिशन को चेंज करने के लिए मैंने यहाँ पर यूज़ किया है C H mod seven four four Mary dot T X T. तो यहाँ पर जो मेरी फाइल है Mary dot T X T के ओनर को मैंने रीड राइट एग्जीक्यूट की परमिशन सेट करी है और ग्रुप और अदर को मैंने सिर्फ रीड की परमिशन असाइन की है। तो इस तरीके से हम अपने फाइल की परमिशन को चेंज कर सकते हैं एब्सोल्यूट मोड के माध्यम से। अब दोस्तों यदि आप यूज़र के परमिशन को रिमूव करना चाहते हैं एब्सोल्यूट मोड के माध्यम से, तो हम इस तरीके से लिखेंगे C H mode seven zero zero Mary dot T X T, जो कि मेरी फ़ाइल है। तो यहाँ पर Mary dot T X T file के ओनर को तो हमने यहाँ पर रीड राइट एग्जीक्यूट की परमिशन तो दी है, किंतु ग्रुप और अदर जो यूज़र हैं इनसे सारी की सारी परमिशन हमने हटा दी है, उनको कोई भी परमिशन रीड राइट एग्जीक्यूट की नहीं दी है। तो इस तरीके से हम फाइल की परमिशन को रिमूव कर सकते हैं। और एल एस कमांड के माध्यम से जैसे ही हमने एग्जीक्यूट किया तो देखिए ओनर की परमिशन यहाँ पर रीड राइट एग्जीक्यूट की तो साइन हो गई है, किंतु ग्रुप ग्रुप और अदर को कोई भी परमिशन नहीं है। तो दोस्तों आपको मेरा यह सेशन कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइए और लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। For watching, take care of yourself.